Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं yudhpot Mahendragiri के बारे में, जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया है। Mahendragiri का लॉन्च किया जाना हमारे सामुद्रिक इतिहास में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। यह परियोजना 17A के तहत निर्मित नीलगिरी श्रेणी के स्टेल्थ फ्रिगेट के सात युद्धपोतों में से अंतिम है। इससे पूर्व एक महीने पहले राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने छठे फ्रिगेट और इस जहाज के पूर्ववर्ती विंध्यगिरी का शुभारंभ किया था, जिसे सिटी ऑफ जॉय कोलकाता में Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited द्वारा बनाया गया था। अब हम बात करेंगे इस लॉन्च के बारे में। yudhpot Mahendragiri का लॉन्च किया जाना एक प्रकार का कीर्तिमान है। यह देश में हमारी सबसे अच्छी प्रगति का द्योतक है। इसका अर्थ यह है कि लगभग पंद्रह महीनों में एक ही श्रेणी के पांच yudhpot लॉन्च होंगे। यह एक ऐसी उपलब्धि है जो हम सभी को गौरवान्वित करती है। yudhpot Mahendragiri का नाम ओडिशा में स्थित पूर्वी घाट में एक पर्वत चोटी जिसका नाम भी Mahendragiri है, उस पर रखा गया है। ये yudhpot जो कि एक इंजीनियरिंग चमत्कार है और जिसमें अत्याधुनिक विशेषताएं एवं अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी है, यह भव्य yudhpot हमारे देश की शक्ति और समुद्री कौशल का एक उल्लेखनीय प्रतीक है। यह भारतीय नौसेना की अटूट प्रतिबद्धता और अदम्य भावना का प्रतीक भी है, जिसने हमें सभी प्रकार की स्थितियों में गौरवान्वित किया है। अब हम बात करेंगे इसके विनिर्माण की प्रक्रिया के बारे में। एकीकृत निर्माण की नई विधि अपनाई जाने के बाद से युद्धपोतों के विनिर्माण की गति में सुधार हुआ है और इससे राष्ट्र के कल्याण के लिए असीम परिणाम भी प्राप्त हुए हैं। नीलगिरी श्रेणी के युद्धपोतों को भारतीय नौसेना के yudhpot डिजाइन ब्यूरो, जो सभी yudhpot डिजाइन गतिविधियों का एक अग्रणीय संगठन है, इसके द्वारा स्वदेशी तरीके से डिजाइन किया गया है। आत्मनिर्भरता के प्रति देश की दृढ़ प्रतिबद्धता के अनुरूप नीलगिरी श्रेणी के उपकरणों और प्रणालियों के लिए पिचहत्तर प्रतिशत ऑर्डर स्वदेशी कंपनियों को ही दिए जाते हैं। अब अगर इस लॉन्च के महत्व की बात करें तो Mahendragiri का शुभारंभ आत्मनिर्भर नौसेना बल के निर्माण में हमारे राष्ट्र द्वारा की गई अतुल्य प्रगति का एक उपयुक्त प्रमाण है। हिंद महासागर क्षेत्र में विकसित शक्ति गतिशीलता के बीच इस लॉन्च ने रणनीतिक महत्व हासिल कर लिया है। भारत की हालिया अभूतपूर्व आर्थिक वृद्धि और वैश्विक उत्थान, विशेष रूप से हिंद महासागर क्षेत्र में मौजूद वर्तमान भू राजनीतिक और सुरक्षा स्थिति को देखते हुए अनिवार्य रूप से अपने समुद्री हितों की रक्षा करने और अतिरिक्त जिम्मेदारियों को निभाने के लिए एक आधुनिक नौसेना की आवश्यकता भी है।
इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.